इनों को दिपावली के हर दिक्तुम काम ना हैं, गाउल में सबी लोगों को भी जो सो रहे हैं उनको भी मस्तुरुआज इस दिपावली के सुबह औसर पर परभू सिरी राम जी से करना चाहूंगा जब 14 वर्सों का वनवास पूरा करने के बाद माता सीता और परभू सिरी राम लशमर जी आयोद्या वापस लोटे लंका पर विजय पढ़ाप्त करने के बाद तो भारत ने भगवान राव और माता सीता के चरणों में अपना सर रख दिया माता सीता के चरण और भरत के सर ने दोनों ने एक दूसरे को धन किया माता सीता के चरण धन किया हुए ये वो चरण थे मिधिला के राजकुमारी अरध्य के महरानी जिनों ने तीनों लोगों पर विजय पराप्त करने वाले लंका के अधिपति रावण के अहेंकार में लाद मार दी थी और भरत के सर भनने हुए क्यों कि यह वो सिम्हासन जिसने 14 सालों का मुपट उतार कर अपनी भाई के चरण के थड़ाओ अपने सर अपने सर पर रखकर सासन किया मैं सुरू करता हूँ अब आगे की पनक्तिया हस्कि की पनक्तिया होंगे और इसे किसी और दिरिष्टे से ना लें एक हाथ में मोबाइल दूसरा में हंडेल भांगा और गिलवाली में साइकल हुलगा नाली में एक परिया भूलगा नक्सेबाजी भूलगा कलाज में मास्टर जी से ने पूछा ये बता रहे हैं इस कलाज में सबसे बेवकूफ लड़का कौन है मैं खड़ा हो गया उन्होंने कहा तुम बेवकूफ हो मैंने कहा नहीं आप अपेले पड़े अच्छा महीं लग रहा है मास्टर जी ने गरित के द्यापक आए बताए पूछे की दस्मलों बताओ किसे कहते हैं मैंने कहा जिसे दस बार लगाता है लव हो जाए उन्हें दस्मलों कहते हैं कुछ साहिया है लग गई आग मेरे घर में बचा ही क्या है लग गई आग मेरे घर में एँब बचा ही क्या है जो बच गया मैं समझे जला ही क्या है अपनी मेहनद時 में नतीजा है मुगज़े मिलने मेरी लगात आई है बरसा आई है अब तुझे ऐसे कैसे जाने जू है मोब बड़ी मुश्किल से तु मेरे हाथ आई है कुछ के विताएं हैं सुनाना तो चाहूंगा अगा कर लेकिन राग तो उसना सही है नहीं जो ट्रिप है उने के पास समंदर रखा मिला प्यासों के इर्द गिर्द समासों का दौर है जंगल में जंगल जगल आए थे उसमें बस्तियां भी थी पूलो के साथ कुछ काटों के साथ पूलो पर तितिलियां भी थी मैफिल में जितने गीत भी मन से सुने गए सब में किसी के नाम का रिच्कियां आ गई किसमत की बाजियों पे इस प्यार नहीं है सब कुछ है जिन्दगी में मगर प्यार नहीं है कोई था जिसको याद करके गा रहे है हम आखों में अब किसी का इंपजार नहीं है पीछे दुझों खरे हैं तालिया नहीं बजा रहा है जाते हैं अगर कहीं आरकेश्टा होता तालिया बजाना छोड़िए फुद भी नाजने लगते हैं कुछरीत जगत की ऐसी है हर एक सुबह की साम हुई तु को है तेरा नाम है क्या सीता भी यहां बजनाम हुई फिर क्यूं भीग गए संसार की बातों से तेरे नैना कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना बन्यमाद आप कभी ने इसमें उस्ता के साथ यहां पर इकट्से हुए हैं इस उस्ता का आनन दली